तो देखिए यहाँ पे टोटल 4 एकड़ का ये प्लॉट है। अभी अदरक इसके अंदर ज़मीन में पूरा बन चुका है और ख़ास करके आज यहाँ पे तो हार्वेस्टिंग चल रहा है। इसमें जो माल निकल रहा है वो काफ़ी हेवी और तगड़ा निकल रहा है। ये पुराना वाला है और उसके बाद जितना दिन ज़्यादा बीतता है ये नया नया फूटता जाता है। इसमें भी आँख निकली है, देख सकते हैं। ये यहाँ पे पास में तालाब है, वहाँ पे ले जाके इसको पूरा धुल दिया जाता है। चाय में अदरक के बिना मज़ा ही नहीं है। तो दोस्तों ये जो अदरक है आपके पास कैसे आता है हमारे खेत से लेके चाय तक। तो देखिए यहाँ पे टोटल 4 एकड़ का ये प्लॉट है। ये अदरक का प्लांटेशन यहाँ पे लगभग पिछले मई में हुआ था। तो पिछला मई होके ये मई होके अभी सितंबर आ गया है। तो ये प्लॉट जो है 16 महीने का अभी टोटल हो चुका है। अभी अदरक इसके अंदर ज़मीन में पूरा बन चुका है और ख़ास करके आज यहाँ पे तो हार्वेस्टिंग चल रहा है। तो आज हम यहाँ पे देखने वाले हैं कि हार्वेस्टिंग कैसे हो रहा है, यहाँ से निकल कैसे रहा है, उसके ऊपर क्या प्रक्रिया हो रही है और मार्केट तक ये कैसे जा रहा है और रेट भी क्या है। तो ये जो प्लांटेशन हुआ था तो इसके बारे में हमने एक वीडियो बनाया है, चैनल पे जाके आप देख सकते हैं इसका प्लांटेशन कैसे हुआ था। और ख़ास करके यही वाला प्लॉट है और यही वाला प्लॉट का हम हार्वेस्टिंग का भी यहाँ पे वीडियो आज कर रहे हैं। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे अभी पूरा जो है बोरी बोरी भर के रखा हुआ है, यहाँ पे हार्वेस्टिंग चल रहा है टोटली यहाँ पे। तो सबसे पहले तो हम क्या देखते हैं कि यहाँ पे ये देखिए अदरक निकाल के कैसे रखा हुआ है। ये देखिए अभी ये रॉ अदरक है, इसका स्मेल भी एकदम रॉ मस्त आ रहा है। काफ़ी दिनों से ये ज़मीन में है, काफ़ी बड़ा बड़ा भी इसका नीचे का हिस्सा हो गया। इसमें जो माल निकल रहा है वो काफ़ी हेवी और तगड़ा निकल रहा है। तो दोस्तों देखिए अदरक का हार्वेस्टिंग कब होता है, जब ऐसे ये प्लांट बन जाता है। ये देखिए इसकी हाइट नीचे से इसकी तना देख सकते हैं, लगभग ये फसल जो है 9 से 10 महीने की है, लेकिन इसका हार्वेस्टिंग लेट हो रहा है क्योंकि रेट कम था, अभी भी कम ही है, उसके बारे में आगे बात करते हैं, तो इसलिए लेट हार्वेस्टिंग हो रहा है। तो ये इतना हेवी बन जाता है तो इसमें निकालने का काम चलता है। और इसके बीच में देख सकते हैं ड्रिप इरिगेशन भी है, ये देखिए 16 mm की ड्रिप इरिगेशन है। तो सबसे पहले तो इसकी ड्रिप इरिगेशन उठा के निकाली जाती है, वो वहाँ पर निकाल के रखी गई है क्योंकि इसको खोदना पड़ता है पहले। तो ये देखिए ये पूरा अदरक का पूरा लंबा तना है ये, और इसको पहले खोदा कैसे जा रहा है ये देख सकते हैं। यहाँ पे सीधा लंबा जो है हमारा, इसको टिकाऊ बोलते हैं, छोटा वाला। ये देखिए इसमें जो है बहुत तरीके से अदरक निकाला जाता है। मशीन्स भी होती हैं जो कि बड़े पैमाने पे जहाँ पे अदरक होता है वहाँ पे मशीन्स लगाया जाता है। जो पोटैटो हार्वेस्टर होता है वही मशीन इसमें चलाई जाती है, लेकिन उसमें ये तना नहीं होता है, तना पूरा झड़ जाने के बाद। लेकिन ये 16 महीने का है तो इसमें तना दोबारा फूट गया है। तो ये देखिए इसमें क्या होता है, हल्का हल्का टूट भी जाता है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, टूट के तोड़ा ही जाता है बाद में, ये जो मोटा मोटा रहता है। तो ये देखिए कितना है इसमें देख सकते हैं, ये देखिए ये पुराना वाला है और उसके बाद जितना दिन ज़्यादा बीतता है ये नया नया फूटता जाता है। इसमें भी आँख निकली है, देख सकते हैं, ये इसमें से और ये बढ़ता जाता है। तो यहाँ पे जितनी ज़मीन की बेड़ की हाइट है इसके पूरे नीचे में अदरक नहीं जाता, इसके ऊपरी परत में जो यहाँ पे अदरक होता है, तो यही निकालने का काम यहाँ पे चल रहा है। ये देखिए इसके जड़ें अभी भी मतलब चालू हैं, अभी भी इसको 2-4 महीना रख सकते हैं। ये देखिए कितना हेवी बड़ा है, ये बहुत ही ईजी है निकालने में। ये देखिए यहाँ पे काफ़ी सारे लोग निकाल रहे हैं। तो यहाँ से इसको निकाला, यहाँ पे रखा और यहाँ पे निकाल लेने के बाद इसको कट किया जाता है। ये देखिए हल्का हल्का टुकड़ा किया जाता है, ये देख सकते हैं काफ़ी ये बड़ा होता है, तो टुकड़ा टुकड़ा करके यहाँ पे रखा जाता है, ये देख सकते हैं। तो इस तरीके से ये छोटा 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 यहाँ से निकाल के ज़मीन से यहाँ पे रखा जाता है और यहाँ पे छोटा छोटा टुकड़ा किया जाता है। और इसका तना जो है ये यहीं पे रखा जाता है। ये सूख के इसका खाद भी बन सकता है या तो ऐसे ही सीधा आप इसको रोटर मार सकते हैं। और उसके बाद इसको निकाल के इस बोरी में भर दिया जाता है, ये सुतली वाली बोरी है। और इसके बाद इसका क्या होता है कि ये धोना ज़रूरी होता है, तब जाके ये मार्केट में जाता है, क्योंकि उसके ऊपर जो है मिट्टी बहुत लगी होती है, ये सीधा जाएगा नहीं, मिट्टी का भी वज़न बढ़ेगा। तो इसको सीधा जो है यहाँ से कोई बड़ा तालाब हो या तो छोटा तालाब हो जहाँ पे पानी की व्यवस्था हो वहाँ पे इसको ले जाया जाता है। यहाँ पे पास में तालाब है, वहाँ पे ले जाके इसको पूरा धुल दिया जाता है। धुल जाने के बाद फिर इसको जो है मार्केट में सीधा जाता है। तो इस तरीके से टोटल जो है यहाँ पे हार्वेस्टिंग चल रहा है और बहुत ही ईजीली चल रहा है। ये देख सकते हैं यहाँ पे जो मशीन से निकाला जाता है दोस्तों, वो क्या होता है कि सीधा जब मशीन नीचे चलती है तो अदरक पीछे गिरता है, उसको बीनना पड़ता है। यहाँ पे हाथ से निकाल रहे और रख रहे हैं, इसको सीधा जो है वो खुद पे ही लेते हैं। मतलब जैसे कि 4 रुपये 5 रुपये किलो के हिसाब से अदरक निकालने का रेट होता है, उस हिसाब निकालते हैं। अगर 1 टन निकल गया तो वहाँ पे इनका 4000 से 5000 निकलवाई का खर्चा होता है। तो आप सोच सकते हैं कि मतलब लगभग 1 किलो में आपका 4 रुपये 5 रुपये जो है निकालने में खर्चा हो जाता है। और ऐसे भी अभी इस अदरक को जो है रेट बहुत कम है, मतलब 14 रुपये 15 रुपये के आसपास इसमें रेट अभी चल रहा है। हर साल जो है 30 रुपये 40 रुपये 50 रुपये इसके आसपास भी रेट रहता है, लेकिन इस साल जो है रेट काफ़ी कम है, पिछले साल भी कम था, क्योंकि प्लांटेशन इसका जो है बहुत ही तूफान तूफान हो गया है। और ये जो वैरायटी है दोस्तों, ये माहिम वैरायटी है, सबसे ज़रूरी चीज़ रहेगी। और इधर का पूरा देखिए, ये लगभग ये 4 से 5 दिनों से हार्वेस्टिंग टोटल चल रहा है। और पूरा ये निकाल देने के बाद कचरा देखिए सूख गया है। और एक बार अदरक की फसल जिस खेत में ली जाती है तुरंत दोबारा इसमें अदरक की फसल नहीं ली जाती है, क्योंकि ये ट्यूबर कंदवर्गीय फसल इसको कहा जाता है। तो दोबारा आप लेंगे तो उसमें निमेटोड आने की संभावना रहती है और डिजीज़ आने की संभावना रहती है, तो ना ही ले तो बेहतर है। इसके बाद आप कोई भी, जैसे कि नाइट्रोजन फिक्सेशन वाली फसल होती है, सोयाबीन हुआ या लेग्यूम्स में कोई भी आप वो फसलें लगाएंगे तो आपको वहाँ पे बहुत ही बेहतर रहेगा। तो यहाँ पे देखिए ये पूरा प्लॉट इस तरीके से कम्प्लीटली हो गया है।
अब यहाँ पे कितना माल निकल रहा है, ये जो पूरा 4 एकड़ का प्लॉट है, तो लगभग यहाँ पे 40 लोग काम कर रहे हैं, 4 से 5 दिन हो चुके हैं। और वहाँ पे साइड में 2 ट्रैक्टर खड़े हैं, वो देख सकते हैं। यहाँ से अभी जो पूरा माल निकल जाएगा, लगभग डेली का 16 टन यहाँ पे माल निकलता है, तो उस ट्रैक्टर में भरा जाता है और धोने के लिए जाता है। तो यहाँ पे इतना माल क्यों निकल रहा है? देखिए 1 एकड़ में यहाँ पे 25 से 30 टन के आसपास माल निकल रहा है। तो इतना क्यों निकल रहा है? क्योंकि ये खोड़वा है, जिसको हमारे यहाँ कहते हैं, क्योंकि दूसरी फसल 16 महीने की है। यही फसल आप 9 महीने की निकालते हैं तो 15 से 20 टन अदरक निकलता है, लेकिन आप 16 महीने अगर आप इस फसल को रखते हैं तो यहाँ पे काफ़ी अच्छा क्वालिटी का माल और लंबा उत्पादन आता है। ये थोड़ा सा ध्यान में रखिए। इसीलिए यहाँ पे एवरेज जो है 25 टन प्रति एकड़ के हिसाब से आ रहा है, यानी कि 4 एकड़ में लगभग 100 से 125 टन माल निकलेगा दोस्तों। बहुत ही तगड़ा यहाँ पे उम्मीद है माल निकलने की, और निकल भी रहा है। यहाँ पे मैं फॉलो कर रहा हूँ 2-3 दिन से, यहाँ पे देख रहा हूँ, हमारे दोस्त का ही प्लॉट है ये। अभी पूरा दिन भर ये अदरक निकाल के पूरा बोरी में भर के शाम को ट्रैक्टर में डाल के ये तालाब पे जाएगा, वहाँ पे धुलाई होगी, धुलाई होके कांटा में जाएगा, वहाँ पे वजन होके फिर रात को ट्रैवलिंग होगा और सुबह तक मार्केट में पहुंच जाएगा। जैसे कि अभी यहाँ का जो अदरक है हमारे महाराष्ट्र का, ये अभी एमपी में जा रहा है, गुजरात में जा रहा है, अलग अलग स्टेट्स में जा रहा है। दोस्तों हमने ये फसल जो इसका प्लांटेशन अच्छे से किया, इरिगेशन अच्छे से किया, डिजीज़ मैनेजमेंट किया, हर एक चीज़ बहुत ही अच्छे से मेंटेन किया और जितना सोचा था उससे भी ज़्यादा इसमें उत्पादन अभी आ रहा है। ये एक बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन जितना रेट चाहिए उतना अभी रेट मिल नहीं रहा है। तो आपके एरिया में अभी क्या रेट है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ये अदरक जो है कैसे किलो चल रहा है। दोस्तों एक और ज़रूरी चीज़ ये है कि हमारे इंडियन फार्मर जो है एक स्टेप हम लोग आगे आ चुके हैं, जैसे कि प्लांटेशन करना, इरिगेशन करना, अच्छा ग्रो करना, अच्छा उत्पादन निकालना। लेकिन marketing की एक बहुत बड़ी दिक्कत है। हालांकि यही फसल में, अदरक के फसल में साल 2 साल से काफ़ी सारी दिक्कतें आ रही है रेट्स की। अभी हमारे दोस्त ने भी ये जो अदरक है इसका बाई प्रोडक्ट सुंट बनाने की मतलब कोशिश की, उसके बाद कई सारे कंपनियों को ये अदरक की भेज के देखा, लेकिन वहाँ पे भी सोल्यूशन नहीं मिला, रेट अच्छा नहीं मिला। तो आपके इसके बारे में क्या विचार है कि इसका रेट कम क्यों है? हालांकि देखिए हमने कंसिडर किया है कि इसका कल्टीवेशन प्लांटेशन ज़्यादा है साल 2 साल से, लेकिन इसके अलावा भी और सारे रीजंस होते हैं। तो आपको क्या लगता है, आपके विचार कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ये अदरक छोड़ के भी बाकी की जो फसलें हैं उसका भी हाल बहुत ख़राब है 2021 में। मैंने भी कई सारे फसलों में इस साल नुकसान खाया है। तो दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, क्योंकि कमेंट बॉक्स जो है पूरा भरना चाहिए। इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।